नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका gyansection YouTube चैनल में। आज का जो टॉपिक है firmware version के ऊपर है। अगर आपको आपके हार्ड डिस्क का या एसएसडी का firmware फाइंड करना है तो हम किस तरह से फाइंड कर सकते हैं वो भी हम Command Prompt से बताएंगे आपको। तो चलिए देखते हैं हम किस तरह से फाइंड कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले Command Prompt ओपन कर लेना है। तो मैं यहाँ पे Command Prompt ओपन कर लेता हूँ। विंडोज़ के साथ में आर बटन दबाएंगे आपके कीबोर्ड से और वहाँ पे cmd लिखेंगे और ओके करेंगे। आपका Command Prompt इस तरह से ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे कमांड एक टाइप करनी है जो मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, उसको इस तरह से आप टाइप करिए और यहाँ पे एंटर प्रेस करिए। जैसे आप एंटर प्रेस करेंगे तो आपके पास में जितने भी ड्राइव आपके कंप्यूटर पे होंगे वो यहाँ पे शो होंगे और उसका Firmware Version शो होगा। बट यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मेरे केस में मेरे कंप्यूटर पे मेरा जो डेस्कटॉप है यहाँ पे एक एसएसडी है और एक हार्ड ड्राइव है, ये दोनों के Firmware Version है। अब यहाँ पे पता नहीं चल पा रहा है कि कौन सा एसएसडी का है और कौन सा हमारा HDD का है, मतलब हार्ड डिस्क का है। तो इसके लिए आपको एक और कमांड रन करनी है जो मैं अभी आपको बताऊंगा। इसके लिए आपको ये वाली कमांड रन करनी है जो यहाँ पे मैंने राइट डाउन की है, wmic diskdrive get model comma firmware version, enter press करिए। तो देखिए यहाँ पे firmware version का एक कॉलम आ गया और उसके साथ में मॉडल आया। यहाँ पे जो ऊपर की है मॉडल नंबर S T two triple zero D M double zero five, ये मेरी हार्ड डिस्क है और नीचे वाली E V M S S D है और E V M S S D का firmware ये है और साथ ही साथ हमारी जो हार्ड डिस्क है उसका ये Firmware Version है। तो इस तरह से आप पता कर सकते हैं कि आपके कंप्यूटर में जो एसएसडी है और हार्ड डिस्क है उसका Firmware Version क्या है। इस तरह के नए टेक्निकल सब्जेक्ट या वीडियो जानने के लिए, कुछ नया सीखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।